नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और ये है National janmat. इस समय हम लखनऊ के कैफ़ी आज़मी सभागार में मौजूद हैं। इस सभागार में आज पीएन सिंह जी की स्मृति को याद किया गया। पीएन सिंह सिंह जी ज्वाइंट सेक्रेटरी के पद पर तैनात थे बेसिक शिक्षा विभाग में और लगातार समाज के लिए जिस तरह के काम करते रहे तो समाज के लोगों ने ही उनको निष्काम कर्मयोगी का नाम दिया है। आज की इस शोक सभा का मकसद क्या था? मेरे साथ अदिति उमराव जी हैं, आप सामाजिक कार्यकर्ता हैं। हम उनसे जानना चाहते हैं कि इस शोक सभा का मकसद क्या था और इसके माध्यम से वो समाज को क्या संदेश देना चाहती हैं।
आज का ये जो कार्यक्रम था इसका उद्देश्य पीएन सिंह साहब जो अब हमारे बीच में नहीं रहे उनको याद करना था, उनकी स्मृतियों के बारे में, उन उनसे संबंधित जुड़ी जो यादें हैं उनके बारे में चर्चा करना था। और जो दूसरा मुख्य उद्देश्य था वो ये था कि हम उनके व्यक्तित्व से सीख लेकर के अपने जीवन में कुछ उन अच्छी बातों को सम्मिलित करें जिस जिस तरीके का व्यक्तित्व या कृतित्व उनका था। तो इसीलिए ये आज ये स्मृति व्याख्यान कार्यशाला कहें, स्मृति व्याख्यान एक आयोजन कहें, ये हमने शोक सभा इसे नाम मैं नहीं then, देना, मतलब शोक सभा इसके लिए सही शब्द नहीं होगा, इसके लिए सही शब्द होगा स्मृति व्याख्यान आयोजन, क्योंकि उनकी स्मृतियों से बहुत बहुत कुछ हमें सीखने को है। उनका जीवन जैसा रहा, जिस तरीके से उन्होंने हजारों लोगों के जीवन को छुआ, जिन लोगों को वो जानते थे, जिन लोगों को वो नहीं भी जानते थे, उनके जीवन में किस तरीके से वो आए और किस तरीके से उनकी मदद की, उनके साथ उन्होंने एक अपनत्व का, एक प्यार का रिश्ता बनाया और अब नहीं है। तो हमारी एक इच्छा थी सभी की कि हम लोग इस तरीके का आयोजन करके उनके उनको याद करें और उनकी व्यक्तित्व से कुछ अपने जीवन में अच्छी चीज़ें लेने का प्रयास करें।
यहाँ सभा में ए, मैंने मौजूद था मैं मैंने सुना कि एक ट्रस्ट की भी घोषणा की गई है जो उनकी याद में स्मृति में दिया जाएगा। उस ट्रस्ट में क्या खास होगा और कैसे लोगों को वो अवार्ड दिया जाएगा?
समाज में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, लेकिन वो बहुत पर्दे पर आगे नहीं रहते हैं, तो या कई बार लोग आगे रहते भी हैं। तो इसका, इस ट्रस्ट का नाम आ, आ, पथ प्रदर्शक मेमोरियल ट्रस्ट रखा गया है। पथ प्रदर्शक मेमोरियल ट्रस्ट जैसे कि नाम से परिलक्षित हो रहा है कि ऐसे लोग जिन्होंने अपने जीवन में कुछ ऐसा किया जो हमें प्रेरणा, जो हमारे लिए प्रेरणा का स्रोत है, तो ऐसे लोगों की स्मृति में ये ट्रस्ट बनाया गया है। पथ प्रदर्शक मेमोरियल ट्रस्ट इसका नाम दिया गया है। और इस ट्रस्ट के अंतर्गत हमने जो पहला अवार्ड घोषित किया है वो पीएन सिंह मेमोरियल अवार्ड घोषित किया गया है। और ये अवार्ड उनके जैसे ही व्यक्तित्व वाले किसी व्यक्ति को दिया जाएगा जो कि किसी जो जो समाज सेवा के क्षेत्र में अग्रणी कार्य कर रहे हैं, जैसे साहब पीएन सिंह साहब जिस तरीके से अप, उनका व्यक्तित्व था, लोगों की जैसे वो मदद करते थे, समाज सेवा में रहते थे, बिना किसी बिना किसी इसकी चिंता किए हुए कि उनके नाम को पहचान मिल रही है या नहीं मिल रही है, बिना इस, इन सब बारों में सोचे हुए। तो प्रयास यही रहेगा कि इस तरीके के जो निष्काम कर्मयोगी जो आपने बोला, तो इस तरीके के जो निष्काम कर्मयोगी हैं समाज के, उनको इस पुरस्कार से नवाजा जा सके। तो पहला प्रथम पुरस्कार पीएन सिंह मेमोरियल अवार्ड इस पथ प्रदर्शक मेमोरियल ट्रस्ट के अंतर्गत घोषित किया गया है आज।
ये थी अदिति उमराव जी, जो खुद एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं। उनका साफ कहना है कि इस जो आयोजन आज का था, इसका मकसद ये है कि लोगों को प्रेरणा मिले और लोग इस बात को समझें कि वो जिस जगह पर भी हैं, अपनी जगह पर रहते हुए भी अगर समाज का काम कर रहे हैं तो वो उन समाज सेवियों से ज़्यादा बेहतर हैं जो किसी भी फ़ोटो खिंचाऊ संस्कृति में भरोसा रखते हैं। बहुत सादगी से पीएन सिंह साहब काम करते थे और उम्मीद कर, करते हैं कि इस तरह के काम कार्यक्रमों से हम ऐसे लोगों को और ढूंढने में हमें आसानी होगी। तब तक के लिए आप देखते रहिए National janmat.